विकास्यल देशों का ग्रूप ब्रिक्स तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में विर्क्स के बार में बात करेंगे इसका इतिहास क्या है साथ ही साथ इसे में कितने मेंबर हैं इनका अस्थापना कब हुआ था और इससे अभी जो है करन्डफियस से पूछे जाने के संभावन हैं तो विकास्यल देशों का एक अंतराष्ट्य संग है जिसको हम लोग कहते है ओर दिहान रखेंगे व्रिक्स एक अंतराष्ट्य थैस यह में जो अब बिक्सित नहीं हुए हैं लेकिन अपना जो है नेशनल है उसको भी तरीके से करते जारे हैं उसका राष्ट है उसको बहतर रंग से उसमें आगे बढ़ते जारे हैं तो इन्हें का एक ग्रूप है जिसका हम लोग कहते हैं ब्रिक्स कि बिख्स का उद्देश राजनीतिक और आर्थिक रूप से एक थूसरी का सखयोग करना और अगगे बढ़ेत ना है तो दोस्तों बिख्स का उद्देह से हुआ है अब दोस्तों यहां पर हम लोग इसका इतिहास के पारे में जानते हैं कि इसका इतिहास क्या है यह बना कैसे किस परकार से इसको भी थोड़ा से देख लेते हैं हम लोग चार जनरल राइजियों याने कि बी आर आइसी की विद्यस मंत्रियों की बैठक पहले नियॉयोर्क सीटी में सन 2006 में हुई थी उसके बाद बाद में पूरी तरह से डिप्लोमेटिक मीटिंग जो हुआ हुआ 16 जून 2009 और रूस के येके टेरिन वर्क सहर में हुआ और पहला फॉर्मल सब्मिट भी इसी दिन हुआ तो दोस्ते यह आप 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 दो देख रहे हैं जो यह ब्रिक हैं यह जो ब्रिक हैं यहां पर जो है चार जनरल राज हैं इनका जो है डिप्लोमेटिक मीटिंग हुआ 16 जून 2009 को हुआ यानि ये डेट जो है वह बहरी बहरी इंपोर्टेंट है इस दिन को यहां पर कहां पर तरूस के येके टेरिन वर्क सहर में इनका जो है डिप्लोमेटिक मीटिंग हुआ और उसी दिन इसका फॉर्मेशन हुआ यानि कि बी आर आई से ब्रिक का फॉर्मेश सहर में इसका इस दिन इसका इस ताबना तो यह आप लोग याद रखेंगे अब देखते हैं दोस्तों यहां पर ब्रिक के पहले बैठे के अधेशता रूस के द्वारा किया गया यह आप ध्यार रहेंगे जो है यहां ब्रिक का जो पहला फॉर्मल समिट हुआ या व्याद ह ब्रिक के पहले बैठेक में भारत की और से ततकारिन प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमाहन सिंग ने भाग दिया था तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अंप ब्रिक्स को पहले ब्रिक कहा जाता था जिसमें के वल चार देशही सदेशucht थे जिसे की ब्राजिल रसिया इंडिया और चैना जो ब्रिक्स अभी नाम हुआ लेकिन इसका परिक चार से पर ऐसे ब्रके अब से पर ne के लिए प्रयासरत था बाद में 24 दिसमें 10 को रचिनाप्रिक का इस प्रिक संग में आधिकार के रुप से जुड़ गया और ब्रिक का नया नाम ब्रिक्स पढ़ा यानि फूल पांच देश तो यहां 2010 का जो अगस्त मेन था उसी समय से दचिनाप्रिका इस अंगट संग में जूड़ने के लिए प्रयास रहता हुआ कोशिस कर रहता लगाता और यह जो है 24 दिसमबर 2010 यह जो डेट है उसी दिन को दचिनाप्रिका इस ब्रिक संग में ऑफिचली रूप से जुड़ गय तो यह आप लोग द्यान रखेंगे ब्रिक्स पढ़ गया और अब इसमें तोटल माज देश होगे यानि कि यह माज देशों का समूब बन गया था तो यह आप लोग याद रखेंगे जो है अब देखते हैं दच्छिन अफृका अपरे दोचर गारा के ब्रिक्स संग्रीट में पहली पर फूल मेंबर के रूप में सामिल गया जो चीन के सानिया साहर में हुआ था तो यह चाइना का सानिया साहर है वहीं पर उस समय का ब्रिक्स संग्रीट हो रहा था उसी पर यह याद रखेंगे अब तो यहां पर जो है दो हजार ग्य्यार का कहानी यहां तक है उसके बाद है ब्रिक्स देशों के लिए बैंक खोलने का आइडिया जो हुआ भारत ने ही फॉर्थ ब्रिक्स सम्मिट 2012 में दिया जब भारत की सम्मिट की अधेचता कर रहा था तो यह भी आपनों मेरी इंपोर्टेंट यह भी ध्यान सकते हैं कि जो है ब्रिक्स डेवल्मेंट बैंक उसको खोलने के लिए जो आइडिया दिया था हुआ भारत नहीं दिया था यानि इंडिया दिया था और उस समय चूथे नंबर का विरिक्स समिट हो रहा था तो यह भी आपनों याद रख सकते हैं कि फंद्र जूला दोचार चोउदा को सिक्स्थ ब्रिक्स समिट में बैंक को लेकर एग्रिमेंट पर हस्ताचर किये गे और इस प्रकार ब्रिक्स डेवल्मेंट बैंक का निर्मान हुआ अब देखिए यहां पर संगाई चीन में है, ये आप लोग याद रखेंगे, कि जो है, British Development Bank, उसी का बाद में नया नम हुआ, New Development Bank, ndB, और इसका headquarter का है, तो वो है, संगाई चीन में है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, आप याद कर लेंगे, भारत के, के वी कामत एंडीबी के पहले इलेक्टेट प्रेसिडेंट बने ते यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पर 15 ब्रिक्स सम्मिट और नए देशों का साम्मिर होना यह भी एक आनी है और यहीं से अपका बनता है यहां से करेंड़ फिर में पुजाने की क्योस्टिन समभावना है देखिए 15 ब्रिक्स सम्मिलन और नए देशों का साम्मिर होना यह है इसको देखते हैं देखिए 15 ब्रिक्स सम्मिट अगस 2023 में साउत अफ्रीका की मैजबानी में हो रहा था तो आप धियान रहेंगे जो 15 ब्रिक्स सम्मिलन हो रहा था मतलब हुआ था अगस 2023 में और यह कहां हुआ था तो यह साथ अपरिका में हुआ था और उसी की मैजबानी में हुआ रहा था दच्च नप्रिका राष्ट पती सिरिल रामा फोषा ने इस बेठेक में एनांस किये की 6च उभरते उए मार्केट गुरूप देस ब्रिक्स में समयाँ रन चाते हैं तो यहां पर आप आप दोगों देख रहे हैं कि दच्छी नपरिका के जो राष्टपती हैं से रामाफोसा उन्होंने इस बैठक में एनॉंस किये थे कि 6 उभरते हुए मार्केट गुरूप देश यानि कि 6 मार्केट गुरूप देश जो कि इस ब्रिक्स में समयोना चाहते हैं तो इस परकार का यह एनॉंस किया गया राष्टपती से रामाफोसा के द्वराजों की दच्छी नपरिका के राष्ट होती हैं तो यह आप लोग याद रखेंगे उसके बाद होता क्या है देखते हैं कौन-कौन से 6 देश थे तूब अर्जेंटिना एजीप्ट एनिकी मिसर इथियोपिया, इरान, साओधी अरब और UAE यह जो हैं छे मार्केट गुरूप कांट्री यह भी इस ब्रिक्स में सामिल होना चाह रहे थे तो यह अपले याद रखेंगे और यह सब सभी मार्केट गुरूप देश हैं और यह भी विकासी लवस्ता में यह अभी अपना जो कि बात में 29 दिसमबर को और्जिंटि Cayden सरकार ने ब्रिक्स में सामिल होने से अपने आपको विद्डरो कर लिया और इस प्रक्रकार्वार्व में ब्रिक्स नहीं होना है क्या करके अपना नोमिनेसन को वापस ले लिया तो इस परकार से और्जिंटिा को छोड़ करके तो यहाँ पर जो है, पाले छे दैस ज्यों locker गो चुटर कर के पादवकी जुफ है वगों वह सामिल कर लीए गये तो इस परकार से पलेंगे नए देशों का ब्रिक्स में सामिल कर लिया गया अब यहां देखते हैं बरतमान में एक जनुरी दोजार चोबीस से यहां ब्रिक्स गूरूप दस देशों का संगठन है तो पहले 5 देश थे वह साथ-साथ बाद में अभी फिर से आ गए तो यह सब मिलकर के अब 10 देशों का स यहां जब 10 देशों का संगटन नहीं था तो उस समय विरिख्स को और फाइब भी कहा जाता है या कहा जाता था क्योंकि इसके जो देश है याल जो पांचों जो देश है उनका करेंशी का जो नाम है वह आर से से स्टार होता है इसको भी हम लोग देखते हैं कि इस प्रकार से चलिए हम लोग एकर करके सारी चीज़ों को देखते हैं दोस्तों देश याने कि मेंबर कंट्री नायजदान है उसके करेंसी और लीडर इनको भी देखते हैं तो बी से ब्राजिल आर से रसिया आई से इंडिया सी से चाइना एसे साथ हो रही है तो ब्राजिल के राजिलिया क पर इसके तीन राजधानियों वाला है इनके जो करेंसी का स्टार्टिंग नाम और आर से साथ अपरिका इसके तीन राजधानियों वाला है इनके जो कारेंसी हुआ है रंड और इनका से रिल्ड रामा करेंसी तो देख रहा है यहां फ़सा है बने हैं देश नय मेंबर वह इजिपी यह ने किमिसर इसके राजदाने यह काहिरा इनके जो है कर्णिसी पाउंड और इनके जो लेडर रहे हुआ अबदिल फथा अल्सी सी है तो यह आप लोग करेंट अफ्रेस के इसाफ से भी ध्यान रहे हैं साथ साथ में करेंसी और नेता है जो लीडर ने रहा है अब्दल फस्ता अलसेसी है एथियोपिया राजदाने अधिस अबाबा करन्सी बीर और घृँब्द यह अधर सकते हैं इस परकार से ए्राण, अिरान की राजधनी ये 13 इनका जो करंसी है, रियाल और यहाँ पर जो अब रहा है जो अब लीडर है हुआ है इबराहाईम रैसी, ये भी आप लोग याद सकते हैं नौए नमबर पर है साउधी अरब इसके राजधनी ये रियाल और इनका जो करंसी वो रियाल है और यहाँ पर जो सासन चल रहा है जो लीडर हुआ है मुहम्मद बिन सल्मान तो यह भी आप लोग याद रह सकते हैं इस परकार से भी जो दस्वे नमर के हैं वो है UAE United Arab Emirates तो इसके जो राज़ा नहीं वो अभुधा भी है और जो इनका करंसी वो है दिरहम और वहाँ पर जो है भी लीडर जो है वहाँ है मुहमद बिन जायद अल नहियान तो यह भी इस परकार से आप लोग याद सकते हैं और यह जो है पांच जो नए जुड़े हुए है नियू मेंबर उनकी जो है राज़धानी है करंसी है और वहां के लीडर है इस परकार से इन सारी सीजों को भी ध्यान में रखते हुए आप लोग देखेंगे और हो सकता है यहीं से कोशिन पूछता जाएगी अभी कौन-कौन से नए मेंबर बन तो आप लोग यहां पर देख रहे हैं कि जो है पंद्र नम्बर तक हो चुग है अब जो वहा होगा रूस में रच्या इसकी अधिशता करेगा और यह होना है अक्टूबर 2024 में होना है तो यह आप लोगों याद रखना है तो दोस्तों इस परकार से देख लिए ब्रिक्स क इहाँ पर NDAB के बारह में भी मनें बताया है को से जोगफ भी देख सकते हैं जो अर है यानि की रशिया को छोड़त करके बलाची सभी डेस लवस्ता में हैं लेकिन अपना इक़ geschक्रत देश थे बराबर का या तो फिर बिक्ति t जो देश है उसके पास पहुंचने वाले हैं तो इस प्रकासे आपका भी की कासी में हैं लेकिन व्रकासी देशों की यह व्रकासों के सुचे में जलुँट पहुंचेंगा यह तो फिर एकम उसके पहुंच आएँगे तो इस प्रकास से इसको ध्यान रखना है तो यह जो है विकासल देशों के कंत्रास्ट संग है विडिक्स यह इसकी जानकर थी